Hi everyone, क्या आप जानते हैं ऑर्फिकी का मीनिंग क्या होता है? ऑर्फिकी का मीनिंग होता है एक ग्रीक वर्ड से डिराइव होके जिसका नाम है ऑर्फिक, और ऑर्फिक का मतलब है बियॉन्ड ऑर्डिनरी। और आज हम ऐसी ही कुछ बात करने वाले हैं बियॉन्ड ऑर्डिनरी, क्योंकि ऑर्डिनरीली ये जो कंफ्यूजन है जिसके लिए आप यहां आज आए हैं वो है Science vs Commerce. ये एक ऐसा कंफ्यूजन है जो ज्यादातर बच्चों को हुआ है, पेरेंट्स को बच्चों के लिए हुआ है। We will find a solution to this, not just based on gyan, but we will find this through an activity. That is what we are going to do differently. तो आप तैयार हैं? Let's get started. Right? Okay. अब मैं ये थोड़ा क्लियर कर दूं, जब मैं बोलता हूं Science vs Commerce तो मैं Science के बायो ग्रुप की बात नहीं कर रहा हूं या मेडिसिन, मेडिकल साइंसेस, फार्मेसी की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि जो बच्चों ने ये डिसाइड किया है कि मैं बायोलॉजी, मेडिसिन, फार्मेसी, बायोटेक्नोलॉजी लेना चाहता हूं या लेना चाहती हूं, I am sure उनको पता है कि वो ये क्यों करना चाहते हैं और उन्हें ये जो करियर ऑप्शंस हैं ये समझने में कोई ज्यादा डिफिकल्टी नहीं हो रही है। आप समझे? इसलिए क्योंकि आप ये जानते हैं कि जब से हमारा बर्थ होता है वो हॉस्पिटल में होता है और हम इतनी बार डॉक्टर्स को अपने अराउंड देखते हैं, फार्मासिस्ट को अपने अराउंड देखते हैं, हमें ये मालूम ही है ये करियर ऑप्शंस क्या है। तो इसको लेके कोई कंफ्यूजन ज्यादातर बच्चों में नहीं होता। In fact parents generally ask me not this question science versus commerce, but वो पूछते हैं ये क्वेश्चन Engineering vs Commerce. तो हम इसको थोड़ा मॉडिफाई करके ये क्लैरिफाई करूंगा कि हमारा टॉपिक हम ले लेते हैं engineering versus commerce. Okay, let's get going. Now एक डिस्क्लेमर से शुरुआत करता हूं। आपको बहुत ही ऑनेस्टली मैं ये बताना चाहूंगा कि मैं जो आज बताने वाला हूं ये इंफॉर्मेशन नहीं है। इंफॉर्मेशन यूट्यूब पे इतने सारे चैनल्स पे अवेलेबल है, अक्रॉस the internet available है, गूगल पे अवेलेबल है, जहां आप ये जानना चाहते हैं अगर कि फीस कितनी लगेगी, कॉलेजेस कौन से बेस्ट हैं, इसका आंसर मैं आज नहीं देने वाला। मैं कंफ्यूजन का आंसर दूंगा अपने पर्सपेक्टिव से। So I hope the agenda is clear. The disclaimer says कि ये पर्सपेक्टिव है और पर्सपेक्टिव एक आदमी का खुद का होता है, ठीक है, ये किसी और का नहीं होता, वो उसका खुद का होता है। तो आज आपने मेरा पर्सपेक्टिव सुना है, you can listen to a lot of perspective across the internet, right? So let's get going from here.
अब ये प्लानिंग जरूरी क्यों है? अगर मैं ये पूछूं कि ये प्लानिंग जरूरी क्यों है कि Science या Commerce, I am sure जो बच्चे ये देख रहे हैं या पेरेंट्स देख रहे हैं वो अलग अलग एज ग्रुप के बच्चों के लिए देख रहे हैं या अलग अलग एज ग्रुप के बच्चे आज हमारे साथ गैदर्ड हैं, ठीक है। ये प्लानिंग जरूरी इसलिए है क्योंकि आपको फ्यूचर रेडी होना जरूरी है। आपको ये पता होगा कि दुनिया बहुत रैपिडली बदल रही है। ये photograph across the internet rounds करता रहता है, हमें कहीं व्हाट्सएप पे या कहीं मिल गया होगा। ये जो फोटोग्राफ है ये आपको बताता है कैसे 10 साल के अंदर ये जो पायलट है और कैमरामैन है दोनों की जॉब चली गई और एक ड्रोन ने रिप्लेस कर दी। और दुनिया इसी तरीके से बदल रही है। जो कन्वेंशनल जॉब्स हैं वो जा रही हैं, कंटिन्यूअसली जा रही है, ठीक है। अगर मैं बात करूं, ये सारे फोटोग्राफ्स आपको ये बताएंगे। जैसे हमने देखा, हम एयरपोर्ट्स पे जाते थे तो एक बोर्डिंग पास देने के लिए एक एयरलाइन का एम्प्लॉई बैठा करता था। वो बोर्डिंग पास देने के लिए वो एम्प्लॉई की जगह आजकल सेल्फ हेल्प कियोस्क हैं, ठीक है। हम जानते हैं फास्टैग का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है हमारे नेशनल हाईवेज में, उसकी वजह से कई सारे टोल पे काम करने वाले लोगों की जॉब या तो चली जाएगी या बदल जाएगी। एटीएम्स आ गए और बहुत सारे कैशियर्स की जॉब्स बदल गई या चली गई। तो दुनिया रैपिडली बदल रही है और प्लानिंग करना बहुत ही जरूरी है। नाउ मैं जब ये सब बताता हूं तो मैं कोई डूम्सडे थियोरी नहीं दे रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि जॉब्स नहीं होंगी, मैं ह्यूमन इंजीन्यूटी को क्वेश्चन भी नहीं कर रहा। ह्यूमंस अमेजिंग स्पीसीज हैं। 1900s की बात करें तो 1900s में शुरुआत हुई थी इस तरीके की जॉब्स से। फार्म्स पे सबसे ज्यादा जॉब्स हुआ करती थी। ग्रेजुअली 2000s आते आते वो जॉब्स इन क्यूबिकल्स में हो गई, आप देख सकते होंगे, ठीक है। बट जॉब का नेचर डेफिनेटली बदल जाएगा और आज से I am sure आप 5 साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद एक करियर की शुरुआत करेंगे। उस समय के लिए क्या Education लेना है हमें, उसके बारे में हम बातचीत कर रहे हैं, ठीक है। So let's move forward. ऐसी कौन सी स्किल्स हैं जो मैं समझता हूं आगे भी थ्राइव करेंगी और ऐसी कौन सी स्किल्स हैं जो इन कोर्सेज के थ्रू आप डेवलप कर सकते हैं। अगेन यहां पर मैं एक क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूं, ठीक है। मैं एक क्लैरिफिकेशन आपको दे दूं जहां पे आपको यह पता होना चाहिए कि ये जो भी स्किल्स मैं बताऊंगा, ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ Science वालों में वो स्किल्स होती है, ना ही ऐसा जरूरी है कि सिर्फ Commerce वालों में ये स्किल्स होती हैं। बट एक जनरल बाइफर्केशन हमने किया है जहां मैं ये मानता हूं कि जो बच्चे Science लेना चाहते हैं वो स्पेशलिस्ट बनने की तैयारी कर रहे होते हैं। स्पेशलिस्ट एक स्पेशलिस्ट आप समझते हैं, राइट? हमारे बाइक का मैकेनिक एक स्पेशलिस्ट होता है, हमारा एसी रिपेयर करने वाला एक स्पेशलिस्ट होता है। उसी तरह amazing computer engineering, AI, electrical engineering, ये कार्स बनाने वाले ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स, ये सब एक्सपर्ट्स होते हैं। Engineering लेके आप चीजों को प्रोड्यूस करते हैं, आप ये समझते ही हैं, ठीक है। आप चीजों को डेवलप करते हैं और साथ साथ में प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, तो ये आप देख रहे हैं, ठीक है। उसी तरीके से Commerce जब हम लेते हैं तो हम थोड़ा सा अलग काम करते हैं। हम प्रोड्यूस नहीं करते, डेवलप डिजाइन नहीं करते, बट हम क्या करते हैं, जो डेटा हमारे पास है उसका decision making करते हैं। decision making आप देख पा रहे हैं ये, ठीक है। हम चीजों को ग्रो करने की, ऑर्गेनाइजेशंस को ग्रो करने की कोशिश करते हैं। हम आइडेंटिफाई करते हैं प्रॉब्लम्स को और उसे सॉल्व करने का कॉन्सेप्चुअलाइजेशन करते हैं, ठीक है। आपने सुना होगा कैसे मैनेजर्स या सीएज ये सारे काम करते हैं, ठीक है। इसीलिए ये ज्यादा decision making, डेटा को एनालाइज करने का एक कोर्स हो गया और ये ज्यादा स्पेशलिस्ट बनने का कोर्स हो गया। मतलब इसमें आप एक करियर में डेप्थ में जाएंगे और इसमें आप अपना करियर ऑप्शंस और नॉलेज बेस को ब्रॉडन करेंगे, not just restricted to one particular stream. आप इस तरीके से इनका डिफरेंस देख सकते हैं। I hope ये आपको क्लियर हो रहा है, ठीक है। अब मैं इसमें आगे बढ़ता हूं। ज्यादातर बच्चे ये तो समझते हैं कि ये स्पेशलिस्ट बनने का कोर्स है, ये एक जनरल करियर ऑप्शन है जहां पे आप अलग अलग Streams में काम कर सकते हैं। एक और चीज, Streams की मैंने बात की, जब आप Science लेते हैं तो आप Engineering लेंगे, मैकेनिकल Engineering या इलेक्ट्रिकल Engineering, तो उस पर्टिकुलर डोमेन की इंडस्ट्रीज में काम कर सकते हैं। जब आप Commerce लेते हैं, एक Finance का डिपार्टमेंट या ह्यूमन रिसोर्स का डिपार्टमेंट या इस तरीके से टैक्सेशन पे जो आप काम करते हैं बीइंग सीएज, ये सब मोस्ट कंपनीज को जरूरत होती है। Commerce लेने वाले बच्चे कई बार बिजनेस इंक्लाइंड भी होते हैं, वो लाजमी है। I hope you understand that, right? So ये डिफरेंसेस होते हैं। ये डिफरेंसेस पर आपको बहुत सारे अगेन इंटरनेट पे मिल जाएंगे। आज हमारा ऑब्जेक्टिव ऐसी इंफॉर्मेशन देना ही नहीं था। हमने क्या क्लेम किया था हमारे स्टार्ट में कि हम इसको बताएंगे not just by information and gyan, हम इसे बताएंगे एक एक्टिविटी के बेस पे। यही ऑर्फिकी की हमेशा स्पेशलिटी रही है और आगे भी रहेगी। हम कोशिश करते हैं कि जो चीजें ऑलरेडी इंटरनेट पे हैं उसे रीइन्वेंट करने से मतलब नहीं बनता। हम वो चीजें करवाते हैं जो आपको इजीली नहीं मिलती है अक्रॉस the internet, और इसीलिए हमारे चैनल का नाम है Orphicy OnDemand, जहां आप डिमांड करते हैं अपने कंफ्यूजन्स के बारे में और उसे हम सॉल्व करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
मैं आपको activity पे ले जाता हूं। देखिए, कई लोग बात करेंगे जब Science vs Commerce लेने का decision आता है कि आपका पैशन क्या है, ये ढूंढिए पैशन क्या है। बट पैशन पता कैसे चले, ये मोस्ट बच्चों का कंफ्यूजन होता है। उसका भी आंसर बहुत सारे एक्सपर्ट्स आपको बताते हैं। आंसर क्या है? Introspection, self evaluation. Introspection, ये वर्ड का मतलब होता है अंदर झांकना, ठीक है। तो आप खुद के अंदर झांकते हैं और कुछ सवाल पूछते हैं, उनसे आपको ये सोल्यूशन बहुत आसानी से मिल सकता है। बट गलती बच्चे वहां कर जाते हैं, पेरेंट्स वहां कर जाते हैं जहां बच्चों से इनफ सवाल उनको खुद पूछने नहीं देते, वो कई बार Careers बच्चों पे थोप देते हैं। तो ये गलती पेरेंट्स को अवॉइड करनी चाहिए, राइट। इसमें मैं आपको आगे ये भी बताता हूं बच्चे क्या गलती करते हैं। बच्चे खुद से इनफ क्वेश्चंस ही नहीं पूछ पाते। तो आज जो हमारी activity है इसी के बेस पे है, इंट्रोस्पेक्शन के बेस पे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को पॉज करें, पेन और पेपर लेके आए, उस activity के लिए तैयार हो जाएं। I am sure आपने वो कर लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, अच्छा आगे बढ़ूं उससे पहले let me go back, और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि अब पेन और पेपर से हमें करना क्या है। आपको मैं 5 आसान से सवाल पूछूंगा, 5 इजी क्वेश्चंस। वो 5 आसान से सवाल जो हैं उनको आप नंबर 1 to 5 अपनी पेज पे लिख लीजिए, अपने बुक में लिख लीजिए। वहां लिखने के बाद आपको उन नंबर्स के सामने एक आंसर लिखना होगा। आंसर ए लिखना होगा या आंसर बी लिखना होगा। सवाल होगा, 2 ऑप्शंस होंगे, आपको ऑप्शन ए या ऑप्शन बी ये चुनना होगा। ये एक्सरसाइज है हमारी। अगर आपको लगे कि आपको ऑप्शन ए और बी के बीच चुनना बड़ा मुश्किल हो रहा है और आपको लगे कोई मैं डिफरेंस ही नहीं क्रिएट कर पा रहा between option A and B, तो आप बोथ ए एंड बी भी आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। बट उसे कोशिश करिएगा कि आप अवॉइड करें, आपका जो सबसे लाइकिंग का ऑप्शन है वो आप चुने, ठीक है। शुरू करते हैं हमारी activity. पहला क्वेश्चन जो आपके सामने आ रहा है, पहला क्वेश्चन ये है, what do you like more? आपसे अगर पूछें कि आपको क्या ज्यादा अच्छा लगता है, टू डिजाइन थिंग्स, जहां हम जानते हैं कि कई बार हमें डिजाइन करना पड़ता है, राइट। कोई चीज बनाने से पहले, कोई Science प्रोजेक्ट हमने किया उससे पहले डिजाइन करना पड़ता है, या फिर आपको ड्रीम करके कोई कॉन्सेप्ट सोचना अच्छा लगता है, भले ही उसकी डिजाइन कोई और आदमी कर ले। ध्यान से सुनिएगा, डिजाइन करना वो ज्यादा पसंद है, एक्चुअली उसका मैप बनाना, फ्रेमवर्क बनाना वो ज्यादा पसंद है, या दूसरा जहां आप कॉन्सेप्ट सोचते हैं और वो बनाने का काम शायद आपके लिए कोई और कर ले, किस तरीके का डिजाइन होना चाहिए।
ट्रूथफुल रहिएगा अपने आप से और फिर आप चुनेंगे एक ऑप्शन, ठीक है। Don't cheat yourself, that's very important. Okay, option A and B आपने चुन लिया होगा, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आपको कॉन्सेप्चुअलाइज या डिजाइन करना, इनमें चुनना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको क्या ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। What would you be good at, आप किसमें ज्यादा अच्छे होंगे? मेकिंग स्टफ, चीजों को बनाने में, या सेलिंग स्टफ, चीजों को बेचने में, ठीक है। अब ये कहां आपने एक्सपीरियंस किया हो सकता है बच्चों ने, वो बताता हूं, या पेरेंट्स भी बच्चों की इन ट्रेट्स में ध्यान दे सकते हैं। जब हम मेकिंग स्टफ की बात करते हैं, क्या स्टूडेंट्स ये Science प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाना हमेशा से एंजॉय करते आए हैं अपने स्कूलिंग में? तो obviously making stuff is their forte. अगर हम दूसरी बात करें, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो स्कूल इवेंट्स में बड़े बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करते हैं और ये बच्चे फन फेयर्स होते हैं, उनमें वो रोल प्ले करते हैं जहां पे वो बहुत अच्छा स्पॉन्सरशिप्स लेके आते हैं, MUNs में इन्वॉल्व होते हैं। इस तरीके के बच्चे ऑब्वियसली सेलिंग में बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। तो आपको इनके बीच में डिसाइड करना है। I hope you have chosen between the two, which would you be better at, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके तरफ आ रहा है, I hope आप पेपर पे लिख रहे हैं अपने आंसर्स। आपको क्या ज्यादा अच्छा लगेगा? टू प्रोड्यूस डेटा, ठीक है, डेटा प्रोड्यूस करना अच्छा लगेगा। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, हमें कई बार पता भी नहीं होता कि हम अगर किसी वेबसाइट पे जाते हैं, किसी चैनल में है या किसी ऐप में है, तो क्या आपको मालूम है कि आपकी हर एक्टिविटी और मूवमेंट उस चैनल पे या उस वेबसाइट पे ट्रैक करी जाती है। इसे बोलते हैं हीट मैपिंग। पर यह किसी और वीडियो में किसी दिन देखेंगे। हीट मैपिंग, जहां पे थोड़ा ब्रीफ बता देता हूं, अगर आप एक वेबसाइट पे हैं तो किस किस जगह आप क्लिक ज्यादा कर रहे हैं, जैसे इस फोटोग्राफ में आपको दिख रहा होगा उसके लॉगिन पेज पे या किस section में, वो पूरा एनालाइज किया जा सकता है। अगर आपको इस तरीके का डेटा प्रोड्यूस करने का सिस्टम ढूंढना अच्छा लगता है कि मैं कैसे ढूंढ सकता हूं, डेटा कहां कहां से मिल सकता है, तो उसके लिए सॉफ्टवेयर्स बनाने पड़ते हैं, उसके लिए वो सब सोचना पड़ता है, वो ज्यादा अच्छा लगेगा आपको, या आपको ऐसा हीट मैप किसी ने दे दिया, किसी ने डेटा दे दिया, अब एनालाइज करके इससे डिसीजन क्या लेना है वो ज्यादा अच्छा लगेगा। ये आपको सोचना है और एक ऑप्शन चूज करना है। थोड़ा सा डिफिकल्ट है, टेक्निकल है, इसलिए मैंने एलैबोरेटली आपको समझाया कि क्या आपको ज्यादा अच्छा लगेगा, डेटा कहां कहां से मिल सकता है, हमें क्या डेटा पॉइंट से हम ला सकते हैं।
आंसर वो आपको अच्छा लगेगा, या फिर उसको डेटा मिल गया उसके बाद एनालाइज करके अपना रिजल्ट बताना, ये आपको डिसाइड करना था। फोर्थ क्वेश्चन, ठीक है, क्या आपको ज्यादा अच्छा लगता है टू मेक स्टफ और टू स्ट्रेटेजाइज? क्या आपको एक्चुअली चीजों को बनाना, जोड़ना, तोड़ना वो ज्यादा अच्छा लगता है, या पेरेंट्स अपने बच्चों को जानते होंगे क्या उन्हें ये ज्यादा अच्छा लगता है, या किसी चीज पे स्ट्रेटेजाइज करना? कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो 10 सोल्यूशन लेके आता है, भले ही अभी बहुत अच्छे सोल्यूशन ना लाता हो बट अच्छे सोल्यूशन लेके आता है। इनमें से आपको एक डिसाइड करना है। बच्चों ए और बी सिलेक्ट कर लिया होगा आपने, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन पे जाते हैं, what would you like to be called? आप कैसे रिमेंबर होना चाहेंगे? एक इन्वेंटर की तरह? आपने बहुत सारे इन्वेंटर्स का नाम सुना ही होगा, right? Newton, Galileo and so and so forth, right? And आपने सुना होगा कुछ विजनरीज का नाम, जिनको इन्वेंटर की तरह नहीं बट विजनरी की तरह रिमेंबर किया जाता है। What would you like to do more? I hope आपने पांचों क्वेश्चन के आंसर्स ए बी में दे दिए हैं। अब इसका रिजल्ट देख लेते हैं और क्विकली आपको इस पूरे कंफ्यूजन, इस मिस्ट्री को अनरावल करते हैं, ठीक है। चलिए अब रिजल्ट्स की बारी आई, ठीक है। एक्साइटेड हैं आप लोग? चलिए, अगर आपके 3 से ज्यादा एज आंसर आए हैं, अब मैं अपना I will be sticking my neck out और आपको एक कंक्लूजन बताने की कोशिश करता हूं, ठीक है। मैं ये समझता हूं कि हर बच्चे के लिए इस छोटी सी एक्सरसाइज से आंसर नहीं आएगा, बट इंडिकेटिव आंसर डेफिनेटली मिल सकता है। और इसलिए मैं ये कह रहा हूं, जहां पर अगर आपके 3 से ज्यादा ए आए हैं आंसर्स, आपकी जो लिस्ट में आपने लिखे हैं 3 से ज्यादा एज, तो मैं ये डेफिनेटली बता सकता हूं कि आपके लिए शायद Science की तरफ सोचना और Engineering की तरफ सोचना ज्यादा बेहतर डिसीजन होगा। I hope you understand that, right? तो आपने अपनी शीट में लिखा होगा तो ये आंसर आपको मिल रहा होगा, ठीक है। मोर देन 3 एज अगर आपके आए हैं तो एक ही तरफ झुकाव ज्यादा है, तो Science स्पेशली Engineering शायद आपके लिए है। उसी तरीके से तो Science Engineering तो आप समझते हैं 4 साल का कोर्स होता है, ये इंफॉर्मेशन आपको अक्रॉस the internet मिल जाएगी, तो मैं ज्यादा ड्वेल नहीं कर रहा। बीटेक डिग्री या बीई डिग्री, ये अलग अलग नाम से इसे कहा जाता है। गोइंग फॉरवर्ड, अगर आपके मोर देन 3 बीज आए हैं, अगर बी आए हैं आपके आंसर्स ज्यादा, 5 में से 3, 4, 5 बी आए हैं आंसर, तो मैं शायद इसे कंक्लूसिवली कह सकता हूं कि आपका झुकाव या आप ज्यादा बेहतर करेंगे अगर आप Commerce की स्ट्रीम लेते हैं तो। I hope that should be clear to you. अगर बीज ज्यादा आए हैं तो आप शायद Commerce की तरफ देख सकते हैं। अच्छा, क्या ये हुआ है, ये चेक करिएगा अपने पेपर में कि ज्यादातर जगहों पे आपने आंसर ए एंड बी बोला है।
अगर ऐसा हुआ है कि आपने ज्यादातर आंसर ए एंड बी बोला है तो तब बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है कि मेरा Science की तरफ भी Commerce की तरफ भी झुकाव है। इसका आंसर शायद लाई करता है, जिन बच्चों को दोनों में इंटरेस्ट है, शायद ये लाई करता है कि आप ये समझ सकते हैं there is no mistake. अगर आप ये बात भी मैं पेरेंट्स के लिए और बच्चों के लिए क्लियर करना चाहूंगा, अगर आप Science ले लेते हैं और कहीं आपको ऐसा लगता है कि मुझे आगे जाके अब थोड़ा Commerce की तरफ रुझान आ रहा है मेरा, या उल्टा होता है आप Commerce ले लेते हैं और आपको लगता है मेरा Science की तरफ भी थोड़ा रुझान आ रहा है, आपको दोनों तरीके के ऑप्शंस या कन्वर्ज करने के ऑप्शंस मिलते हैं। ऑब्वियसली यहां एक ट्रू फैक्ट ये है, Science वालों को ज्यादा मिलते हैं हर तरफ जाने के ऑप्शंस, Commerce वालों को थोड़ा डिफिकल्ट होता है टेक्निकल फील्ड में जाने के, पर उनके भी ऑप्शंस होते हैं। इनके बारे में एक और वीडियो में कभी बात करेंगे। बट अगर आपके आंसर्स जनरली रहे, बी के लिए Commerce था हमने देखा, अगर आपके answer both A and B रहे हैं तो मेरा कहना यह होगा कि आप शायद इस रास्ते जा सकते हैं जहां आप पहले बी टेक करते हैं और उसके बाद एमबीए का प्लानिंग करते हैं। ये आपकी दोनों नीड्स को सेटिस्फाई करेगा। तो ये आपके लिए एक बेसिक सोल्यूशन हुआ। ऑब्वियसली जब आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, COMMENT कर सकते हैं और हम इंडिविजुअली भी आपसे बात कर सकते हैं और इस कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश कर सकते हैं। हमारे मेंटर्स रेगुलरली ये करते हैं, ठीक है। So I hope that clears all the options, right, going forward. Thank you very much कि आप लोगों ने ज्वाइन किया। I would like to say here कि अगर आपको लगा हो कि हम अच्छा काम कर रहे हैं, आपको एक activity based सोल्यूशन मिला या एटलीस्ट आपको इससे पता चला कि आपको खुद से क्या सवाल पूछने चाहिए, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और वो बेल आइकन को हिट करें। और ये मत भूलिएगा कि हमारा चैनल एक यूनिक OnDemand concept पे चैनल है, जहां आप अपना कंफ्यूजन डिमांड करेंगे। आप इस ईमेल आईडी पे अपना डिमांड भेज सकते हैं info@orphicy.com और आपके डिमांड जो है उसे हम पूरी करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much, see you.